ग्रहण अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपके राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागट है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफले आठ फरवरी दोजार चोबीस गुरुवार का दिन है माग मास के कृष्णपक्ष की त्रयो दशी तिती रहेगी इस दिन शिव चतुर दशी याने मासिक शिवरात्री का महा पर्व भी रहेगा उत्रा साड़ा नामक नक्षत्र होगा तथा मकर राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो दक्षिन दिसा में होंगे इसलिए दक्षिन दिसा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस दक्षिन दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो जीरा खा करके यात्रा का शुभारंब कर सकते हैं राहुकाल जो की दो पहर एक बच के तीस मेट से लेके तीन बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुभ एवंबांगली कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अथ्वा केलेंडर कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई शेत्रों में माना जाता है और कई शेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दिह हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की मकर राशी में वहीं चंद्रमाभी मकर राशी में, मंगल गरह मकर राशी में, बुद्ध गरह मकर राशी में, देव गुरु ब्रहस्पती जोकी मेश राशी में, शुक्र गरह धनू राशी में, शनिदेव कुम्ब राशी में, राहु गरह मीन राशी में तथा केतू गरह कन्या राशी में बिराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार मेश मिठुन सिंग तुला धनु एवं मीन ये छे राशियां सबसे दिख भागिशा लेने वाली है करिक्षित्र में इनको उन्नति और प्रगति के उत्तमा उसरप्राप्त हो सकते हैं धनलाप के सांसाथ नया काम नई जिम्मेदारी नया मुकाम भी इनको मिल सकता है तो कुल मिलाकर के छे राशिवालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा सुर्योदे सुबह साथ बजे होगा तथा सुर्यास्त शाम को छे बच के पांच मिनिट पर होगा शुब मुहुर्त की अगर हम बात करें तो और लवाकर के जिन सबसे पहला जो शुब मूहुर्त रहेगा वह सुबह चे बजे से लेकर साढ़े साथ बजे तक शुब का चुग्रिया रहेगा यह एवहन दो पहर एक बच के तीस मिट से लेकर से 30.00 तक अम्रत का चुग्रिया रहेगा तथा शाम के समय साड़े चार बजे से लेकर के छे बजे तक शुब का चुग्रिया रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुबकारी करेंगे, मांगलिक कारी करेंगे, नया काम करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का संयोग निर्मित हो सकता है अब हम आपको मेज से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का दैनिक राशी फल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत्रक देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेज राशी की इस समय उचित ग्रहस्तिती आपका सकारात्मक रवया आपके लिए महत्वपूर्ण उपलब्धियां प्राप्त करवाएगा समय का भरपूर्ण सद्वयोग करे रिष्टेदारों तथा संबंदियों के साथ आपके संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविश्य संबंदी महत्वपूर्ण योजना बनेगी धनलाव होगा नया काम आपका शुरू हो सकता है और उपाई के रूप में किसी भी मंदिर में जाकर के यदि आप चावल का दान करेंगे तो आपका देन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशवरासी की राजनितिक तथा सामाजी कारियों के प्रती आपका रुजान बढ़ेगा और कुछ शुबह उसर भी आपको करिक्षितर में प्राप्त होंगे नय वाहन के खरिदने संबंदित योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया है तो पैसा वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान हो जाएगा विध्यार्तियों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशक्ता है मित्रों के साथ घुमने पिरने तथा मन और अंजन में अपना समय व्यर्थ नस्ट न करना चाहिए इससे आपके महत्वपूर्ण काम अटक सकते हैं रुख सकते हैं और उपाई के रूप में यदि आप चने की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ती को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिंदगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नया पन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानसिक वा शारिरिक ठकाबट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रभाः अपने अंदर आप महसूस करेंगे आर्थिक व्यवस्था में सुधार होगा दिन आपका बहुत उत्तम साबित होगा और उपाई के रूप में भोजन में हरी सबजी का उप्योग करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्वपूर्ण तथा उच्पद आसीन व्यक्तियों के साथ आपकी मुलाकात होगी लंबी चर्चा होगी और जो चर्चा होगी आगे चल करके आपको ही फाइदा देगी और विरोधी आपके सामने परास्त हो जाएंगे कुछ महत्वपूर्ण शुरुवात हो सकती है तथा धनलाप के उत्तम आउसर आपको मिल सकते हैं उपाई के रूप में दूध का डान यदि आप मंदिर में करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई थाबित होगा आपका भागिशाली अंग 5 होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की घर के संबंदिक कुछ कार्य यूजना आपकी तयार होगी नया घर आप खरीद सकते हैं या नई प्रापर्टी आप खरीदने के बारे में वेचार विमर्ष करेंगे धार्मी कार्यों में आपकी विशेश रुची रहेगी परिवार के साथ अधिकतम समय आपका वितीत होगा आर्थिक इसिती बहतर रखने के लिए बजट बना करके आपको चलना अवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदि आप मसूर की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की कोट कचेरी के मामलों में आपको फाइडा होगा और मानसिक तनाव से आपको मुक्ति मिलेगी रिष्टेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी चतराई वा सूजबूच की तारीफ होगी लोग आपकी प्रसंसा करेंगे आपको मान तथा सम्मान भी प्राप्त होगा और उपाय के रूप में गाय को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भाग्यशाली अंक छे होगा भाग्यशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुलाराशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतरात्मा की आवाज अवश्य सुने जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबूज तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी घर में कोई मैंगलिक करिक्रम संपन होने की योजिना बनेगी तथा रिस्तेदारों की आबा जाही बनी रहेगी और उपाई के रूप में किसी भी ब्राम्भन को या साधू संत को गुड़ और तिल का डान करेंगे तो आपका दिन शुफलताई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासे की धार्मी कारियों में आपका विशेश रुजहान रहेगा तथा समाज में लोग आपको पसंद करेंगे आपका रुद्बा बने रहेगा और लक्ष के प्रती आप एकागर चित रहेंगे सफलता आपको वश्च ही प्राप्त होगी नया वाहन नई वस्तु खरिदने के विशेए में आप विचार वेमर्श कर सकते हैं उपाई के रूप में नहाते समय अपने नहाने के पानी में तीर्थ जल, गंगा जल या कोई भी तीर्थ का जल डाल करके इस्तनान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंग छे होगा भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की इस समय शारीरिक और मैंसिक सुकून पाने के लिए धार्मिक और अध्यात्मिक कारियों में आपका रुजान रहेगा इस्ताई संपत्ती भूमी भवन वाहन की खरीत फरोक्त की कोई योजना चल रही है तो उसमें गंभीरता पुर्वक विचार करें इस समय परिस्तियां आपके पक्ष में है किसी भी प्रकार का कोई यदि कागजी कारवाही आप करते हैं तो उसको ध्यान से पढ़कर के ही आपको हस्ताक्षर करना चाहिए उपाई के रूप में घर से निकलते समय कोई भी मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी जर्वत मन मित्र की सहायता आपको करनी पड़ेगी और ऐसा करके आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी और अध्यानरत भच्चों को अपनी महनत के मरोवांचित परिडाम हासिल होगे जिससे उनका होसला और आत्मिश्वास और अधिक बढ़ने वाला है उपाय के रूप में यदि आप शंकर भगवान के मंदिर में काले तिल और गुड का दान करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्भ राशी की इस समय ग्रह गोचर आपके अंडर भरपूर मनोबलव आत्म इश्वास पेदा करेंगे सामाजिक रूप से आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी लोग आपको पसंद करेंगे आपको नोकरी में नया आप काम नई जम्मेदारी मिलने का योग है पदो नती भी आपको प्राप्त हो सकती है आपको स्वभाव में सोमेतावा आदर्श बना करके रखना बहुत आवश्यक होगा उपाय के रूप में किसी भी ब्राम्भन को यदि आप चावल और दाल याने खिचडी का डान करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज दिन चरिया में परिवर्तन लाने के लिए अपनी रुची पूर्ण कारियों में आप समय व्यतीत करेंगे इससे आपको खुशिया प्राप्त होगी पारिवारिक माहुल सकरात्मक रहेगा ससुराल पक्षि से कोई खुशी भरा समाचार आपको प्राप्त होने वाला है उपाय के रूप में यदि आप हल्दी का टीका लगा करके घर से निकलेंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा तो मित्रो यह बारा राशी का देनिक राशी भल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको पताए हैं हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमिन करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजे आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्न साधर धन्या